यह देखो भाई लोग क्या है हमारे पास गेमसर का VX2 जो कि एक गेमपैड है कीबोर्ड है और माउस है इसको करेंगे हम लोग उन्बॉक्स से पहले सेफटी एननमर बन प्राइरटी तो चलिए इसको उन्बॉक्स करते हैं आपको क्या लग रहा है मैं इसको उन्बॉक्स करने ओला है पहले सा अनबॉक्स किया हुआ है आप सुम्हों मैनुफ्र शूर्स यह माउस है जो की चनेक्टेड है हमारे गेमपैड से दिस दे गेम पैड और कीबोड भी आई है लेकिन इसने टाइपनि नहीं होगी यह हमारा वार्लेस कनेक्टेड है जो पीसी में जाएगा तो इसको हम connect करते हैं सबसे पहले अपने gaming PC में और यह हमने connect किया है अभी क्या है यह red switch क्या feeling है चबरदस feeling यह mouse वारे gamepad से connect हो रहा है मैं इसको gamepad क्यों बोल रहा हूं क्योंकि इसमें joystick के जैसे यहाँ पर आपको देख सकते हो movement है भाई this will act like a joystick आप इसको connect कर सकते हो PS4 से और मज़े ले सकते हो joystick का जबरदस्त यहाँ पर mouse में L1, R1 जितने भी keys होते हैं joystick में सारा इसमें configured है आप इसको use कर सकते हो अगर आपके पास wide mouse है किस तरह का wide mouse है पहले से जो कि इस से यह better quality का है जो मुझे लगता है कि बहुत कम लोगों के पास होगा क्यों इतना हलका mouse तो मैंना इस तरह कभी यूजी नहीं किया आपको डिजाइन देखके कुछ यादा रहा होगा आपको था माउस है बहुत हलका mouse है मतलब इसको बोलता है ना कि इसको हलका बनाने के लिए इसमें जो machine की गई इसमें जो net बनाये गया है उख एकड़ बिलकुल भारी भारी माउस है जो कि अच्छा खासा क्वालिटी का है ठीक है जिसमें और डी कीबोर्ड अटाइस्ट है ठीक है इसमें पहले से नमपैड अटाइस्ट है लेकिन इसकी फिलिम अलग है अगर आपके पास कोई माउस है जिसको आप नहीं चेंज करना चाहते हो यह उसको यह वायरलेस बनातेगा यह PC से connection इसका हट जाएगा यह बहुत अची क्वालिटी की बात है मैं एक चीज में experience से बता रहा हूँ कि जो हमने face किया है जो वायर का जो जंजट होता है अगर उससे कोई मेरे को दूर कर दे मेरे पास जो headphone है वायरलेस है इसी वज़ज़ स है यह गेमसर ने मुझे प्रोडेक्ट रिव्यू के लिए बेजा है अभी तक मैंने इसमें गेम नहीं खेला है लेकिन लोग से मैं बता दू अच्छी क्वालिटी का बिल्ट है यह भारी है स्टर्डी है ऐसा निकी छोटा है तो हलका है और इसका ग्रिप भी बहुत जिसमें बहुत सारे इंडिकेटर हैं यहाँ पर कनेक्शन का इंडिकेटर है यहाँ पर यहाँ पर यह कनेक्शन मोड का इंडिकेटर है यहाँ पर बैट्री का इंडिकेटर है चार्ज करने के लिए आप यहाँ पर लगा सकते हो यहाँ पर आपके पास ओफ़ोन का स्विच यहां पर आपका माउस लगने का port है USB का जिसमें आपको भी माउस लगा सब्सक्राइबर किसी भी माउस के साथ यह टाइपिंग का की नहीं है अगर आप चाहोगे किसारी फैसलिटी आपको मिल जाए टाइपिंग की तो नहीं होई यह गेम खेलने के लिए इसको गेम खेलने क अगरे में अच्छा लग रहा है सबसे इंपॉर्टन चीज जो इसको देखके मुझे लग रही कि आप स्पेस देख रहे हो आप देख रहे हो इस पेस देख रहे हो क्या कितनी जगह है भाई एच छोटा सा कीबोर्ड हाथ की साइज का यह पाम साइज है इस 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 पाम क्या होता है कि आपके पास कीबोर्ड के लिए इतनी जगह होती है इस इस यह कीबोर्ड एंड दीस इस इर माउस शैंसी बढ़ा लो तो फिर आप कंट्रोल कर पाऊ गया है इतनी बार मेरे साथ यह हुआ है कि मेरे को जब बंदा चारोतर भूम रहा है तो मेरे को माउस ले फैसे ले आते जहां पर कीबोर्ड ऊपाइसे डगरा गया एज़ने मुझे लगता है अब नहीं लोग है यह मुहममेंट जो हेना यह है इस इस हैं टिडियन खेलते हैं एक लगात्य आई कि एरिगत है और डिविए इसमें एक क्वार एक ही और इससे डिपे इंग होता है इसके इसके मैनुवर में और जैसे ज रेक्सथा क्लर चैंज बचलबर 7 देख्भा तो अगर यह आप दबा रहो और अगर डिट Legal रहा है तो आपका सबसे low dpi है this is the lowest dpi अब आद बाकी फिर बढ़ता जाता है और 6400 तक dpi आज आज आब यह बैरल चला लेता है ओ भाई मेरे को कार नाइटियों प्थान दे स्नाइपिंग इंपोर्टेंट है जिन्दगी में कि यहाँ पर क्या है कि आपको थोड़ा सा स्पेश में ध्यान रखना होगा यह एम है बघल में तो मेरे भगल महीं होज़ा है कि मेरा भी मैक डप गया सा थोड़ा सा यह हाथ का ध्यान रखना पड़ेगा क्योंख trabaj um के वो तोड़ा सा मेरे को मैं क्योंकि बड़ा कीबोर्ड युज करता हूं तो मेरे को ठोटा लग रहा है अरे बाई हम स्टार्ट हो गए नया तीनुद है पैल दिया भाई हो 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 बाई यह मार दिया हमने हैट शाट बाई मैंने सेंसी कर दिये बहुत दो ठीग है बहुत लो सेंसी है अरे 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 जब कर रहे लोगा है पैचान लिए गया है भाँ वाँ यहाथ है पाँ यहाथ है अब सब्सक्राइब ओवर टाइम यह कैसा परफॉर्म करता है यह मैं आपको अप्डेट कर दूँगा अभी तक तो सही लग रहा सब कुछ देखके और जगह बहुत कम खीच रहा है यह बहुत इंपोर्टेंट सी हो गई मेरे लिए यह अगर आप लेना चाहें तो मैं आपको लिंक दे दूँगा अपने सकते हो कि फर्स्ट इंप्रेशन मेरा बहुत इसमें मेरे को बहुत अच्छा लगा इसका ओवर टाइम कैसा परफॉर्म करता है डियरबिलिटी क्या होती है इसके बारे मैं अपडेट कर दूँगा आपको और कोई गंपनी है जो रिवीव बेंदा जाती है ड्राइक नहीं लगते सब्सक्राइब भी करनेगा सब्सक्राइब तो सबसे इंपॉर्टेंट की जाया और शेयर करो दोस्तों को दिखाओ कि ऐसा प्रोड़क्त मार्केट में देख रहो काफी खतरना लाइक शेयर और सब्सक्राइब थाइक यू